हाय गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक साउथ इंडियन डिश की रेसिपी। तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ रवा इडली की रेसिपी। बहुत ही आसान तरीके से बनता है ये और मैं आज यूज़ करूँगी इंस्टेंट रवा इडली, क्योंकि इसका नाम ही इंस्टेंट रवा इडली है। तो ये बहुत ही शॉर्ट पीरियड में बनके तैयार होता है और मार्केट में बहुत ही ईजिली अवेलेबल होता है और बहुत ही रीज़नेबल होता है। रेस्टोरेंट वगैरह में जब हम इसे खाते हैं तो काफ़ी इसके लिए पे करना पड़ता है, लेकिन आप इसे घर पे बहुत ही ईजिली बना सकते हैं और बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है Gits का रवा इडली, जो कि वेट में 500 ग्राम है और इससे हमारी 30 इडली बन के तैयार होती है। ये मुझे प्राइस में पड़ा था 145 रुपीज़ और पीछे आपको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए होते हैं, तो आप इसके इंस्ट्रक्शंस को देखकर ईजिली बना सकते हैं। लेकिन मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कि इसे बनाना कैसे है। तो मैंने एक बाउल ले लिया है और सारे जितने भी यहाँ पर जो मिक्सचर है उसे मैं डाल लूँगी बाउल में। साथ ही साथ डालेंगे धनिया के पत्ते, जो कि एक मुट्ठी के बराबर है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट अच्छा आता है। तो आप पानी ऐड कर लेंगे। पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, एक बार में बहुत सारा पानी आप नहीं डालेंगे। धीरे धीरे बैटर को मिक्स करेंगे और पानी की जितनी रिक्वायरमेंट होगी आप पानी उतने ही ऐड कीजिएगा। एक बार में बहुत सारा पानी मत डालिएगा, इस बात का ख्याल रखिएगा। और इसे हम रेस्ट के लिए 15 से 20 मिनट तक के लिए साइड पर छोड़ेंगे। रवा यानी कि सूजी पानी एब्जॉर्ब करता है, तो आप 10 मिनट के बाद देखेंगे जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी थिक हो जाती है और बहुत ही अच्छा हमारा बैटर बन जाता है। तो इसे रखते हैं 10 मिनट के लिए साइड पर। उसी दरमियान हम नारियल की चटनी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम नारियल, जो कि इडली के साथ सर्व होता है, और साथ ही में डालेंगे बादाम। तो मैंने थोड़े से बादाम लिए हैं, तो इसे ऐसे ही ऐड कर देना है, छिलका वगैरह उखाड़ने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ इसमें मैं ऐड करूँगी 2 हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा। साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा नमक, जो कि हाफ टी स्पून के करीब मैंने नमक इसमें ऐड किया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 टेबल स्पून सत्तू। तो मेरे पास चना नहीं था, तो चना पिसा हुआ चना था जिसे हम सत्तू कहते हैं बिहार में, तो मैंने यहाँ पर सत्तू ऐड कर लिया। अगर आपके पास चना है तो 2 टेबल स्पून भर के आप चना ऐड करेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ही स्मूथ सा, बहुत ही फाइन सा इसका एक पेस्ट बना लेना है और पानी वगैरह मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इसे रखते हैं एक साइड पर। तो चलिए एक बार हम इडली के बैटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर 10 मिनट हो गया है तकरीबन। तो इधर मैं इडली बनाने के लिए एक मोल्ड को ग्रीस कर लूँगी। तो अच्छी तरह से इसे ग्रीस कर लेंगे, सब पे अच्छे से ऑयल लगा लेंगे जिससे जो इडली है वो ना चिपके। तो मैंने लगा लिया है। अब बैटर को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो जहाँ जहाँ पे मोल्ड बना है बस वहाँ पे आपको 70% ठीक इसे फिल करना है। तो मैं बारी बारी करके चारों ही मोल्ड में इसे फिल कर दूँ। तो मैंने सारे इडली को फिल कर दिया। अब इसे डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पर काजू का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप टोटली इसे स्किप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो मैंने एक काजू को बीच से स्लिट कर दिया था और उसके 2 काजू बना लिए थे और सेंटर में मैंने एक एक काजू को डाल दिया है, जिससे जो इडली है वो और भी ज़्यादा अच्छा लगे और खाने में काफ़ी टेस्टी लगे। तो बाकी मोल्ड को भी मैंने इसी तरीके से इडली के बैटर से फिल कर दिया है और मैं एक साथ ही सारी इडली को तैयार कर लूँगी।
क्योंकि यहाँ पर 30 इडली बनने वाली है तो मैंने हाफ हाफ इसे डिवाइड कर दिया था। तो फर्स्ट बैच में मेरे 16 इडली बन के तैयार हो गए। तो चलिए पानी उबाल लेते हैं। इधर हमारे पानी में उबाल आ चुकी है, तो एहतियात के साथ इस सारे मोल्ड को, टिन को हम अंदर डालेंगे। क्योंकि मुझे प्रैक्टिस है, अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है तो हाथों में ग्लव्स पहन के आप इसे डालिएगा और ढक करके आप लो टू मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक इसे कुक कीजिएगा। और बीच बीच में एक दो बार चेक कर लीजिएगा कि आपकी जो इडली है वो कुक हो रही है या नहीं। मैंने बीच में एक बार चेक किया था, तो मैंने इसे फिर से ढककर 5 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक किया और ये हमारी इडली एकदम तैयार है। तो इडली को हमें ठंडा कर लेना है और गरम गरम ही मत निकालिएगा, इसे ठंडा होने दीजिएगा। तो उसी दरमियान हम चटनी के तड़का को तैयार कर लेते हैं। तो मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, उसमें मैं डालूँगी 2 टेबल स्पून के करीब राई, साथ में डालेंगे 10-12 करी पत्ते और हरी मिर्च को मैंने बीच से स्लिट करके इसमें डाला है। तो इसे हाई फ्लेम पर थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। राई वगैरह जो हरी मिर्च है वो थोड़ी सी कुक हो जानी चाहिए। बस इसे 2 से 3 मिनट तक आप कुक करेंगे और फ्लेम को करेंगे टर्न ऑफ। इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे और उसी coconut chutney में इसे सारा हम डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही टेस्टी सी हमारी चटनी बन के तैयार है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा होता है, ये सभी को बहुत पसंद आता है, मुझे भी पर्सनली ये बहुत पसंद है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और हमारी जो चटनी है वो बन के तैयार है। इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं, आप इसे सर्व कर सकते हैं इडली के साथ, डोसा के साथ, बहुत टेस्टी लगता है ये। तो साथ ही साथ अब हमारी इडली भी बन के तैयार है। तो इसे मैंने डिमोल्ड कर लिया था ठंडा होने के बाद और इसे मैं अब सर्व कर लूँगी। तो आपने देखा है कितनी जल्दी बन के तैयार हो गई हमारी इडली और चटनी। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इंस्टेंट रवा इडली को बहुत ईजी है बनाना और बहुत ही अच्छा लगता है। ये बहुत सॉफ्ट, बहुत स्पॉन्जी बनता है, बहुत परफेक्ट बना है ये और बिल्कुल भी टाइम टेकन नहीं है, बहुत ही ईजी है इसे बनाना, बहुत हेल्दी भी होता है, बच्चों को, बड़ों को, सभी को ये बहुत पसंद आता है। मैं इसे एक बार तोड़ कर दिखाती हूँ, अंदर से भी बहुत सॉफ्ट बनता है। और मेरे इंस्ट्रक्शंस अगर आप फॉलो करके बनाएंगे तो आपकी रवा इडली कभी ख़राब नहीं होगी, बहुत परफेक्ट बनेगी। तो आप इसे सर्व कीजिए coconut chutney के साथ और इन्जॉय कीजिए अपने फैमिली के साथ, सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो आप ज़रूर से इसे बनाइएगा। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा टेस्टी मील को। और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, take care to all of you, bye.